हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका हमारे इस चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। Ullu web series Charam Sukh chawl house part three review.
रात हो चुकी है, घर के सारे मेंबर खाना खाने के लिए बैठ जाते हैं। रेनू आज रोहित के लिए खास बैंगन की सब्जी बनाती है। मामी आज रेनू से कहती है कि आज तक तो तूने कभी बैंगन की सब्जी नहीं बनाई, ऐसा क्या हो गया कि तुझे बैंगन की सब्जी अचानक बनानी पड़ी। रेनू मुस्कुराकर मामी से कहती है कि रोहित कल गांव जाने वाला है, तो मैंने सोचा क्यों ना रोहित के पसंद की सब्जी बना लूं। उधर रोहित भानु को अपने रास्ते से हटाना चाहता है, तो खाना खाते वक्त वो भानु से कहता है कि मैंने आज कोल्ड ड्रिंक की पार्टी रखी हुई है, तो तुम रात को घर से बाहर आ जाना। भानु पार्टी करने के लिए रोहित के साथ घर से बाहर आ जाता है और प्लानिंग के तहत रोहित भानु की कोल्ड ड्रिंक में नशे की दवाई मिला देता है और उसको बाथरूम में बंद कर देता है। बाद में रोहित रेनू के पास जाता है। रेनू कहती है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, भानु कहाँ पर है? रोहित कहता है कि मैंने भानु को बाथरूम में बंद कर दिया है, जो कि कल सुबह ही उठने वाला है। इसी बात पर रेनू कहती है कि तुमने भानु को बाथरूम में बंद क्यों किया, अभी फटाफट से जाओ और उसको लेकर आओ। इसी बात पर रोहित कहता है कि वो हम दोनों के बीच में आ रहा था, तो इसी बात पर मैंने सोचा कि क्यों ना आज रात को उसे बाथरूम में बंद कर दिया जाए, और वैसे भी मैं तो कल यहाँ से जाने ही वाला हूँ। मामी को रेनू के कमरे से हल्की हल्की आवाज़ें आ रही थी, तो वह उससे परेशान होकर अपने कानों में रुई डाल लेती है। सेहल भानु का इंतजार कर रही है, जिसके बाद वो भानु को कॉल करती है, पर भानु रोहित के साथ बिजी था तो इसलिए वह उसका कॉल नहीं उठाता है। अगले दिन स्नेहल रोहित से कहती है कि मुझे पता है कि तुम कल रात को कहाँ पर बिजी थे। रोहित कहता है कि मैं कुछ समझा नहीं कि तुम किसके बारे में बात कर रही हो। रेनू कहती है मुझे भाभी की आवाज़ कल अलग रही, लग रही थी, मुझे ऐसा लग रहा था कि वो कल रात को तुम्हारे साथ ही हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे Like करें, Share करें। धन्यवाद। जय हिंद।